हेलो दोस्तों, बहुत कम दिन रह गए हैं। मैं आपको पहले तो कह दूं कि बिल्कुल भी डिमोटिवेट मत होना दोस्तों, ये टाइम लड़ने का है, डरने का नहीं है। सो आप लोग हंड्रेड परसेंट अपना दीजिए, मैं आपके साथ हूं एंड तक। अब Accounts के बारे में कुछ बातें करने वाला हूं। तीन कैटेगरी में स्टूडेंट्स को डिवाइड कर रहा हूं। पहली कैटेगरी वो स्टूडेंट जिनकी पढ़ाई हो चुकी है ऑलमोस्ट, हर एक सम टैली हो रहा है या उन्हें आइडिया कि कैसे करना है। सेकंड कैटेगरी सो सो पढ़ाई बट अभी भी कॉन्फिडेंस नहीं आ रहा है कि सर आ, पता नहीं टैली होगा नहीं होगा, क्या सवाल पता नहीं सर। और थर्ड कैटेगरी जो ये बोल रहे सर पास भी हो गए, हो जाएंगे तो उतना बता दो यार, है ना, हमें पोस्टिंग आ रहा है कि नहीं। दोस्तों हर कैटेगरी के लिए ये वीडियो इंपॉर्टेंट होने वाला है, स्पेसिफिकली सेकंड और थर्ड कैटेगरी के लिए। अब ध्यान से सुनिएगा, ठीक है, मतलब ठीक है पढ़ाई नहीं होना it's okay, लेकिन पेपर से पहले कर लेना ये हमारा टारगेट रहेगा। कुछ बातों को मैं बताना चाहूंगा आपको, ध्यान से सुनिएगा। Accounts की पढ़ाई अब जितना हो सके उतना कम कीजिए फिलहाल। क्यों सर? क्योंकि लास्ट के पंद्रह एक दिन बचे हुए और जो वीडियो कोई बाद में देख रहा है तो और भी कम दिन बचे हुए। हमें Accounts के पेपर को SP वालों को करीब करीब आपको अगर पता होगा, अब प्लान स्ट्रैटेजी आप पढ़े पढ़ोगे कैसे वो तो समझो। सर दिन भर चार चार घंटे अकाउंट पढ़ रहा है बच्चा, भाई वैसे तो नहीं चलने वाला, क्योंकि आज आप अकाउंट पढ़ रहे हो आपको ओसी याद आ रहा है, SP याद आ रहा है, मराठी याद आ रहा है, इंग्लिश याद आ रहा है, हिंदी याद आ रहा है। बेटा आपको बताऊं कि जब आपके चार पेपर हो जाएंगे, है ना, मैथ्स वालों का दो तारीख का है, तो आपको पहले पहले बता दूं कि SP वाले और मैथ्स वाले स्टूडेंट्स, SP वालों को करीब करीब छह दिन हॉलीडेज है, है ना, सात तारीख को अगर पेपर पकड़ो तो मैं, और मैथ्स वालों को कितना ही पकड़ो तो चार दिन हॉलीडेज है करके, ठीक है ना। तो आप लोगों को Accounts के लिए बहुत अच्छा टाइम मिल रहा है, उस वक्त हम इको भी मैनेज करेंगे। लेकिन समझिए कि मैथ्स वाले हो या SP वाले हो, उनको चार सब्जेक्ट का टेंशन ही नहीं। मतलब Accounts का जब पेपर होगा, जब हॉलीडेज है, तो दिन भर मतलब आपको पंद्रह पंद्रह सोलह सोलह घंटे अगर वहां पे जान डाल देना तो भी आपका काम हो सकता है। मैं बता रहा हूं आपको। तो आप अभी अगर नहीं हो रहा है तो it's okay, अभी अपना बाकी का सब्जेक्ट का प्लान करो, अकाउंट कैसे करना है मैं बता ही रहा हूं आपको। और दूसरी इंपॉर्टेंट बात, मैं बहुत सारे मुद्दों को डिस्कस करने वाला हूं दोस्तों, आराम से पूरा लेक्चर देखना, आपको बहुत रिलीफ मिलेगा। ये सारी चीजें जब आप देखोगे, आप समझोगे तो। सबसे इंपॉर्टेंट बात दोस्तों, अगर मैं आपको बताऊं कि आप लोग समझिए कि compare to eco, compare to OC, SP, maths, account तो बहुत सिंपल सब्जेक्ट है। क्यों सर? क्योंकि OCM में आ गया कि explain the seven P's of marketing, आठ मार्क्स, एक लाइन आठ मार्क्स के लिए। अभी तुम्हें हेडर भी सोचने हैं, उसके अंदर कंटेंट भी लिखना है, और तब जाके आठ में से आठ मिलेंगे या नहीं वो भी डाउट है। इको में आपको पूछ लिया आठ मार्क्स के लिए explain change in demand and variation in demand. अब चेंज इन डिमांड लिखो, उसमें कंसेप्चुअली ग्राफ निकालो, मतलब इको हो गया, ओसी हो गया, एक लाइन, और आपको बाकी सारा चीज अपने हिसाब से अपने मेमोरी को, मतलब ना कि दिमाग में जो चीजें ध्यान में रख के फिर लिखना है। Accounts में एकदम सॉर्टेड है। फाइनल अकाउंट बारह मार्क्स का समय सर, हमें पता है ट्रायल बैलेंस दिया हुआ है, trading P and L balance sheet बनाओ, पोस्टिंग के मार्क्स मिलते हैं। ये पेपर मैंने डिस्कस किया था दोस्तों, 99 मार्क्स मिले स्टूडेंट को, एक सिली इसमें मिस्टेक में एक मार्क्स चला गया था, वैसे आउट ऑफ होते।
पेपर, इसमें और एक सवाल मिलेगा, देखो क्वेश्चन नंबर आप आ जाएगा यहाँ पे, देखो क्वेश्चन नंबर वन ऑब्जेक्टिव होने के बाद इन्होंने क्वेश्चन नंबर सिक्स शुरू कर दिया। तो इसमें और एक डाउट आपका क्लियर हो जाता है, क्या सर हम सीक्वेंस तोड़ सकते हैं क्या? मतलब ऑब्जेक्टिव के बाद हमको लग रहा है फाइनल अकाउंट तो कर सकते हैं, आपकी मर्जी कर सकते हो। प्रॉपर यहाँ पे लिखिए सिर्फ क्वेश्चन, इन्होंने एनपीओ शुरू किया, आपको फाइनल अकाउंट आता है, फाइनल अकाउंट शुरू कीजिए। मैं पूरा पेपर नहीं डिस्कस करने वाला हूं, इस पे वीडियो बना है, लेकिन आप ऑब्जर्व कीजिए दोस्तों, हर एक पोस्टिंग को देखो, इधर आधा मार्क्स है, हाफ मार्क्स है, हाफ मार्क्स है, तो टैली पे ही मार्क्स मिलेंगे ऐसा नहीं है। आप पोस्टिंग कर रहे हो तो पोस्टिंग को भी मार्क्स मिल रहे हैं। इधर तो इन्होंने साइड में रफ वर्क किया, बच्चे तो ना पढ़ाई को छोड़ के बाकी चीजों से बहुत ज्यादा स्ट्रेस आउट हो गए कि सर पता नहीं वो मार्क्स तो कट नहीं कर देंगे ना, कट हुआ तो पूरे मार्क्स तो नहीं जाएंगे ना, टैली नहीं हुआ तो जीरो मार्क्स। अरे बेटा ऐसे नहीं होता है। आप लोगों बहुत अच्छे तक, बहुत हद तक आपको बहुत सारी चीजें आ रही है। अगर मैं एनपीओ की भी बात करूं, जिन्हें डर लग रहा है, तो सुनो, आपको इतना तो पता है ना कि रिसीट साइड के आइटम या तो इनकम को जाएंगे नहीं तो लाइबिलिटीज को, एक्सपेंडिचर साइड के आइटम या तो आपके जाएंगे पेमेंट साइड के आइटम या तो जाएंगे एक्सपेंडिचर को, नहीं तो आपके चले जाएंगे असेट साइड को। जैसे पेमेंट साइड को दिया है फर्नीचर, तो आपको पता है बैलेंस शीट असेट को जाएगा। पेमेंट साइड को दिया है सैलरी, आपको पता है आपका इनकम एंड एक्सपेंडिचर के एक्सपेंडिचर को जाएगा। रिसीट साइड के आइटम आपको दिया है सब्सक्रिप्शन, आपको पता है इनकम साइड को ही जाने वाला है। आपको दिया सपोज से बिल्डिंग फंड स्पेसिफिक लाइबिलिटीज, मतलब ये बेसिक पोस्टिंग बोल रहा हूं मैं, टैली तो बात की बात है, हर एक पोस्टिंग में आपको आधा आधा मार्क्स मिल रहा है सर, सही, हाफ हाफ मार्क्स। फेल तो हो गए ही नहीं, आपको सिर्फ फॉर्मेट याद रखना और बहुत पता था। तो इसमें ना कंपेयर टू ओसीएसपी को वहां पे लर्निंग वाला काम है, वहां पे मेहनत कर रहे हो अकाउंट में, आप ये समझो कि क्या गलत हो रहा है। और इसके लिए मैं आपको ना बहुत अच्छे से बैच कोड अभी मैं आपको बताने वाला हूँ, आपको सारी चीजें कैसे मिलेगी। जैसे ओसीएसपी मैंने दिया, इकोनॉमिक्स का ब्रह्मास्त्र आपको दिया है ना, पांच घंटे का वीडियो, वैसे अकाउंट्स का भी मिलने वाला है। पहले समझो स्ट्रैटेजी को समझो। पहली बात तो ये कि आप सीक्वेंस चेंज कर सकते हो। दूसरी बात दोस्तों, आप लोगों में से बहुत सारे बच्चों को ये सवाल है कि सर आ, हमें बता दो कि पेपर पैटर्न से रिलेटेड बहुत ज्यादा हमें ना डाउट्स है सर। मैं पूछता हूँ क्या डाउट है, क्योंकि सर हमें ना वो जो पेपर पैटर्न दिया हुआ है उसमें ऐसे कहा है कि जो ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चन है सर, मैंने बोला हाँ, वो कोई भी कुछ भी आ गया तो जैसे आपने यहाँ पे कुछ लिखा है, ध्यान से देखिए मैंने क्या लिखा हुआ है, आ जाएगा स्क्रीन पे, पे अटेंशन। सी सर यहाँ पे आपको पीछे कुछ तो दिख रहा है, ऑब्जर्व कीजिए क्या दिख रहा है दोस्तों। सर एक चीज हमें दिख रही है कि आपने कहा हुआ है यहाँ पे कि कंपनी अकाउंट को और आएगा Computer अकाउंट, लेकिन हमने पेपर पैटर्न या हमारे कॉलेज में बहुत सारे टीचर ने क्या कहा है कि ना मतलब हो सकता है एडमिशन को बीओई भी और आ जाए या फिर ऐसे हो गया तो हमारी तो लग जाएगी सर। अब दोस्तों बहुत सारे कॉलेजेस जो नासिक के हैं जहाँ पे स्टूडेंट बट ऑब्वियस कॉलेज में जा रहे थे और जो बोर्ड के पेपर सेटर थे जब वो गाइड करने आते बच्चों को, तो उन्होंने कहा है कि पेपर पैटर्न वैसे ही होगा जैसे पिछले साल था। पिछले साल कैसा था? ऐसे ही था। उसके पिछले साल कैसा था? ऐसे ही पेपर पैटर्न था। वो बात मानता हूं मैं कि जब न्यू सिलेबस आया तो उन्होंने कहा था कि हम कुछ भी डाल सकते हैं, अग्री। लेकिन अभी जो लास्ट ईयर का पेपर देखा, उसके पहले साल का पेपर देखा, क्योंकि लास्ट ईयर तो कोविड नहीं था, अगर उन्होंने घुमाना होता तो लास्ट ईयर में ही घुमा देते। अब देखो इस पॉइंट को जिसे कुछ पता नहीं वो तो सुखी बच्चा है, लेकिन जिन्हें पता है ना वो बहुत डरे हुए हैं। तो डरो मत बेटा, पेपर पैटर्न यही आ सकता है, क्योंकि जितने हमने सोर्सेज से बात की है, टीचर्स से बात की है जो पेपर बना रहे, पेपर सेट कर रहे, तो यही चीज होने वाला है। और अगर ऐसा है तो आप देखो फाइनल अकाउंट, एनपीओ, ऑब्जेक्टिव, इसमें आप लोगों के 20, 20 मार्क्स, 12 और 12 मतलब 44 मार्क्स का तो सर आपको कभी टेंशन नहीं रहता। तो अकाउंट का बहुत ज्यादा बर्डन लो मत आप, मैं आपको बोल रहा हूँ, ट्रस्ट मी दोस्तों, ट्रस्ट मी, आप लोगों को अकाउंट में सबसे अच्छे मार्क्स मिलने वाले हैं। मैं हूं आपके साथ, मैं आपको सब चीज गाइड करूंगा। फिलहाल आप एक एक घंटा दो चलेगा, 1 आवर आप प्रैक्टिस करो, जो डाउट है उसको ऐसे नहीं कि पूरा ही बंद कर दोगे, एक घंटा दो ना करो प्रैक्टिस, लेकिन उसके बाद बाकी सब्जेक्ट पे जाओ। चार चार घंटे अकाउंट पढ़ना अभी सेंस नहीं, क्योंकि बाकी सब्जेक्ट कब पढ़ोगे भाई, थियरी को कब टाइम दोगे। अकाउंट्स को 4-5 दिन या ओएसपी वालों को 6 दिन हॉलीडेज है तो वहां पे ठीक है, मैनेज हो सकता है, लेकिन पढ़ना पड़ेगा, वो मैं आपको कराऊंगा, टेंशन लो मत। लेकिन और तब आपके 2 ही सब्जेक्ट रहेंगे, अकाउंट एंड इको। अभी 6 के 6 सब्जेक्ट दिमाग में घूम रहे हैं, ठीक है सर। आपको बता दूं कंपनी अकाउंट बहुत ईजी है, बहुत ईजी है, बहुत ईजी है। सिर्फ मेरे लेक्चर, अभी लेक्चर कैसे देखना, देखो मैंने आपको सब पे एसपी पे पूरा एक लिस्ट बना के दिया, ओसी में भी एक पूरा लिस्ट बना के दिया, ऑब्जेक्टिव से लेके केस स्टडी बेस्ड, डिस्टिंग्विश। वैसे ही अकाउंट्स के लिए दोस्तों अपना ऐप अगर आपने डाउनलोड, अभी इसमें देखो अब तक में हमने वो रेटिंग करने को कहा था, आपने बहुत बच्चे वहां पे जुड़े हुए भी हैं। अब देखो आपको इसके डिस्क्रिप्शन के नीचे आपको देखो वो अभी आपको मैं आपको सीधा बैच कोड दे रहा हूँ, AKCA 100। App में जाना है, जो आईफोन यूजर है वो क्लास प्लस ऐप डाउनलोड करे, ठीक है ना, क्लास प्लस ऐप डाउनलोड करे और उधर ऑर्गेनाइजेशन कोड AKCA डाल दे, आईफोन यूजर। बाकी एंड्रॉइड वालों टेंशन मत लो, अमोल कासार नाम डालो, Amol Kasar AKCA इस नाम से ऐप है अपना, Amol Kasar AKCA। क्योंकि सर वो सारी चीजें ना मैं दे नहीं सकता नीचे लिस्ट में, आप ऐप में आइए और देखिए, फ्री ऑफ कॉस्ट ही है, कोई चार्ज नहीं यहाँ पे। लास्ट के 20 दिन में अब क्या करें सर, Amol Kasar AKCA app download करो, उसमें जाओगे तो नीचे आपको ना ऐसे बैचेस दिखेगा, बहुत सारे हेडर्स में one of the headers batches और उधर प्लस का साइन दिखेगा। इस प्लस के साइन पे जब आप क्लिक करोगे तो बैच कोड आएगा और बैच कोड में आपको लिख देना है ये वाली चीज AKCA 100, ठीक है। स्मॉल में लिखा तो भी चलेगा, कैपिटल में लिखा तो भी चलेगा, सिर्फ स्पेस मत देना, AKCA 100 डायरेक्ट लिखना। रिक्वेस्ट आ जाएगी विद इन 24 आवर्स, हम रिक्वेस्ट एक्सेप्ट करेंगे तो आपको बैच ओपन हो जाएगी। राइट साइड को स्क्रॉल करना, वीडियोस में सारे चैप्टर आपको मिलेंगे, ठीक है। आपको जो देखना है जैसे देखना है देख सकते हो।
आराम से देखिए, कोई घाई नहीं है। अकाउंट्स होगा, मैं आपको बोल रहा हूँ हो जाएगा सर, कोई फेल नहीं होने वाला, ट्रस्ट मी। हर एक पोस्टिंग को मार्क्स जरूर, उतना तो मैं आपको बता ही दूंगा। जिन बच्चों को डर लग रहा है ना, बहुत डरे हुए हैं बेटा, आप थोड़ा थोड़ा पढ़ो अकाउंट, लेकिन बाकी सब्जेक्ट को पूरी जान डालो फिलहाल, कोई टाइम कम रहेगा, स्ट्रैटेजी आपको बनाते आना चाहिए, है ना। तो उस चीज को ध्यान में रखिए। आपको ओसी नहीं हुआ है ध्यान दो, इको नहीं लर्न हुआ है इको पे फोकस करो, एसपी पे थोड़ा फोकस करो। ये तीन पेपर निकल रहे हैं सर, फिर टेंशन नहीं। मराठी हिंदी पे तो आगे जाके हमको करना ही है दस बारह तारीख के बाद। समझ में आ रहा है सर? यस और no? Yes sir. Sir admission retirement problem है, बीओई करे, डिसोल्यूशन करे, ये सारी चीजों के जवाब अगर मैं आपको अभी दे दूं तो सर अगले पांच दिन क्या करेंगे हम लोग, और अभी दे दिया अब सबके सब होने वाला है क्या? नहीं सर। तो अपने आप को ना काम डाउन करो, ठीक है भाई अकाउंट जितना हो रहा है उतना हम करेंगे, पहले एनपीओ फाइनल अकाउंट ऑब्जेक्टिव पे हम फोकस करेंगे। ऑब्जेक्टिव में एक बात बताऊं आपको जो अब तक यहाँ पे सुन रहे हैं, चैप्टर नंबर नाइन ये मैं आपको बताना चाहूंगा, और टेन बहुत सारे क्लासेस में जब पढ़ाया था तो बच्चों ने ध्यान नहीं दिया या यूजुअली नहीं पढ़ाया जाता है, क्योंकि स्ट्रेटेजी फिक्स होती है, बच्चा अगर कंपनी अकाउंट करेगा आठ मार्क्स के लिए तो Computer अकाउंट नहीं करेगा, ये थियरी वाला सवाल होता है। डूबते को तिनके का सहारा, जिसे अकाउंट कुछ भी नहीं आता भाई तुम ये Computer अकाउंट कर सकते हो, एक घंटे का मेरा वीडियो है, उतना देख लो, उसी में से सवाल आएगा और आठ मार्क्स के लिए आपके चार चार मार्क्स के सवाल होते बन जाएगा। लेकिन थियरी में पूरे मार्क्स मिलते नहीं, ये प्रॉब्लम है, इसलिए हम बोलते हैं कंपनी अकाउंट करो, ठीक है। डेथ आता है, एडमिशन रिटायरमेंट डेथ। अब इसके आपको सिर्फ टेक्स्ट बुक प्रॉब्लम करना है। बच्चे क्या करते हैं सर, क्लास के नोट्स में से ना करते बैठते हैं, वहां पे पचास साठ सम दिए उधर लग जाती नहीं बेटा। टेक्स्ट बुक के टोटल बारह से तेरह सम है, इलस्ट्रेशन प्लस प्रैक्टिकल दोनों मिला के, और उसमें से ही एक क्वेश्चन बोर्ड में आने वाला है, फिक्स है, उसमें से ही आएगा, तो बाकी सब फेंक दीजिए साइड में यार। टेक्स्ट बुक पे आइए तो आपको ना कम चीजें करोगे, परफेक्शन से करोगे, उतना कॉन्फिडेंस आपका बढ़ेगा। सौ चीजें करने जाते हो, हर सब में कुछ नहीं आता, आपका कॉन्फिडेंस लो हो रहा है, तो बहुत सारा चीज मत करो। टेक्स्ट बुक को अपना भाई बेस्ट फ्रेंड बना लो, और उसी से कहा टेक्स्ट बुक में कुछ थोड़ी बहुत गलतियां है, ठीक है, मैक्सिमम चीजें मैंने उस वीडियो में बताई भी, आप बैच कोड यूज करोगे आपको समझेगा, ठीक है। तो आप लोगों को उतना ही करना है, दैट्स ऑल, बाकी कुछ नहीं, ठीक है। तो क्यों सर ये बोला, क्योंकि इसका नौवां जो चैप्टर है इसको और में डेथ में एनालिसिस ऑफ फाइनेंशियल स्टेटमेंट बहुत बड़ा है, टाइम जाता है, इस पर भी मैंने रिकॉर्डिंग दिया, आपको ऐप में मिल जाएगा, बैच में आपको करना ही है तो आप कर सकते हो। लेकिन इन दोनों चैप्टर के ऑब्जेक्टिव, चैप्टर नंबर एट के ऑब्जेक्टिव कंपनी अकाउंट, मैथ्स वालों को बहुत डिफिकल्ट जाता है, एट के ऑब्जेक्टिव सब मैंने रिकॉर्ड करके दिया हुआ है, टेक्स्ट बुक के सारी चीजें, जैसे एसपी का ओसी का दिया वैसे, तो इसके ऑब्जेक्टिव तो भी आप कंप्लीट करो, है ना। मतलब ये चैप्टर छोड़ रहे हो तो ऑब्जेक्टिव करो, क्योंकि सर ऑब्जेक्टिव पे अपना पूरा ना दारो मदार है, बीस मार्क्स है ऑब्जेक्टिव के बीस, और वहां से तो हमें मिलना है। तो ऑब्जेक्टिव आप लोगों को ये जो वीडियोस है बेटा वो देख लेने। सर कहाँ पे मिलेंगे, I will try कि डिस्क्रिप्शन में इनका तो लिंक मैं दे दूं, और अपने टेलीग्राम चैनल व्हाट्सएप चैनल पे डाल दूं।
है ना। नासिक में अगर हो तुम तो बेटा मैंने कहा था कि बीवाई के कॉलेज ऑफ कॉमर्स है ना, उसी के पास थोड़ी दूर वुडलैंड शोरूम के ऊपर 500 मीटर का डिस्टेंस रहेगा अपना क्लास है AKCA commerce academy, Amol Kasar's commerce academy. जो नासिक में बेटा डर लग रहा है आइए विजिट कीजिए, मैं तो आपको फेस टू फेस मिलूंगा। जो नासिक में नहीं है मैं आपको तो मिल ही रहा हूँ डायरेक्ट ऑनलाइन, ठीक है, तो कोई दिक्कत नहीं सर। इस तरीके से देखिए आपको जो 5-6 दिन मिलेंगे उधर अपन बहुत मेहनत करने वाले हैं। अकाउंट का पूरा आपका स्ट्रेस बर्डन उधर मैं कंप्लीट करवा ना निकाल के दूंगा। अब आप फोकस कीजिए बाकी सब्जेक्ट पे, है ना। अकाउंट को थोड़ा टाइम दीजिए, बाकी सब्जेक्ट को ज्यादा टाइम दीजिए फिलहाल। ये समझ रहा है दोस्तों। और बैच में AKCA कोड यूज करना है, बिल्कुल नहीं, ऐप डाउनलोड करो दोस्तों, वहां पे रेटिंग देना है आपको, डेफिनेटली मैंने वो दिया हुआ है। सिंपल सिर्फ जाइए, 2 मिनट का काम है, क्लिक करोगे रेटिंग आएगा, है ना, 5 स्टार देना है दीजिए, और फिर कुछ आपके मन की बात होगी वहां पे फीडबैक दीजिए, दैट्स ऑल, डन हो जाएगा। छोटा सा आपका काम है, कोई स्क्रीनशॉट मत भेजिए हमें, आपकी बोलते ना कि आ, हमारी अच्छा है हमारी तरफ। ओके तो दोस्तों ये छोटा सा मेरा वीडियो था, मेरा ये जो देखो मैं छोटी छोटी बातें कर रहा हूँ आपके साथ, बहुत बड़ा ज्ञान नहीं दे रहा हूँ, लेकिन आपको एक रिलीफ मिल रहा है कि हाँ सर हमें कोई बताने वाला चाहिए, बता दिया आपने, अच्छा लग रहा है, अब हम हमारे बाकी सब्जेक्ट पे फोकस करेंगे, अकाउंट की छुट्टियां तब पूरी जान लगा देंगे, है ना। तो डरो मत, करते अच्छे से और मिलके इस Board Exam को अच्छे से क्रैक करेंगे करके, है ना। चलो thank you so much, bye, take care, जय हिंद, जय।